हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, तो एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके प्यारे से YouTube channel science junction Dhiraj sir पर। और आज के इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं 2012 में पूछे गए सभी प्रश्न उत्तर, जो लघु उत्तरीय भी है और दीर्घ उत्तरीय भी है। 2012 में जितने भी प्रश्न बिहार बोर्ड से पूछे गए हैं, एक बार फिर से रिपीट कर रहे हैं, वो सारे के सारे प्रश्न लघु उत्तरीय हों चाहे दीर्घ उत्तरीय हों, हिंदी विषय में जितने भी हिंदी साहित्य की पुस्तक से प्रश्न पूछे गए हैं वो सारे के सारे प्रश्नों का संग्रह पूरे व्याख्यात्मक ढंग से इस एक वीडियो में हम लोग शूट करने वाले हैं। उम्मीद करते हैं आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और जहां भी होंगे मन लगा करके पढ़ रहे होंगे। और ज़्यादा समय न लेते हुए सबसे पहला क्वेश्चन से जो है वो हम लोग वीडियो की शुरुआत करेंगे, जो कि 2012 में पूछा गया है। 2012 में पूछे गए प्रश्नों के संग्रह का सबसे पहला वीडियो हम लोग देख रहे हैं। और इस सबसे पहले वीडियो में 2012 में पूछा गया जो प्रश्न है बिहार बोर्ड के द्वारा, वो है कि रोज कहानी का सारांश लिखें। ये जो है वो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है कि रोज कहानी का सारांश लिखें। तो रोज कहानी में हमने देखा था बच्चों कि जितने भी इस कहानी के परिदृश्य हैं वो सभी एक गृहिणी जीवन जीने वाली महिला के हर एक जीवन के बिंदुओं को, हर एक जीवन के पहलुओं को इस रोज कहानी में बताया गया है। जहाँ पर हम देखते हैं कि मालती नामक एक महिला जो है वो घर के सारे कामों को करती है, सुबह उठती है और घर के सभी कार्यों में लगी रह जाती है। यहाँ तक कि जो है वो आंगन बहारना, पति को भोजन तैयार करके देना, भोजन कराना, और जब पति वापस आता है तब तक भी वह निरंतर बर्तन मांजती है, घर के अन्य साफ सफाई के कार्य करती है। और पति फिर आता है तो दोपहर का भी भोजन फिर तैयार करके उन्हें देती है। और पति के जाने के बाद उनका एक बेटा है जो हमेशा चिड़चिड़ा रहता है और वो हमेशा ही रोता रहता है, तो उसको भी देखती रहती है। और उसका जो जीवन है वो यंत्रवत इसी तरह से लगभग रात के 11 बजे तक चलता है। रोजाना का मालती का जो क्रियाकलाप है वो इसी जीवन पद्धति पर आधारित हो गया है। यद्यपि अगर इसके पहले हम देखें तो मालती का जो जीवन है वो बड़ा ही चंचलता से भरा हुआ था, बड़ी ही जो है वह मालती चंचल थी और खूब हंसा बोला करती थी, खेला करती थी। यहाँ तक कि लेखक के साथ उसे कई बार डांट पड़ी है, कई बार मार पड़ी है। लेकिन अब वही मालती जो किताबों से भागा करती थी, लेखक एक पेपर में जो है वो सामान लेकर के आए होते हैं तो उस पेपर को वो बड़े ही गौर से देखती है और पढ़ती है। यानी कि जो महिलाएं होती हैं, जो बच्चियां होती हैं, वो शादी से पहले उनका जीवन कुछ और होता है और शादी के बाद का जीवन बड़ा ही जो है वह व्यस्तता के बीच गुजरता है। इस पूरे वैवाहिक जीवन के बाद के परिदृश्य को लेखक ने रोज कहानी के अंतर्गत बताने की कोशिश की है और बड़े ही सुंदर ढंग से भारतीय परिवेश में भारतीय नारी की क्या महत्ता है, वह किस प्रकार से गृहिणी का जीवन व्यतीत करती है, इसको बताने की कोशिश की गई है। तो रोज अध्याय में हम देखते हैं कि रोज कथा साहित्य में क्रांतिकारी परिवर्तन के महान प्रणेता कथाकार जो हैं वह सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी जो है वो इस कहानी को लिखते हैं। और सर्वाधिक चर्चित कहानी इनकी है ये रोज। और प्रस्तुत कहानी में संबंधों की वास्तविकता को एकांत व्यक्तित्व अनुभूतियों से अलग ले जा करके, अर्थात एकांत व्यक्तित्व अनुभूतियों से अलग ले जा करके, तात्पर्य यह कि एकांतवास से अलग ले जा करके, जिसे वह एकांत एकांत अनुभूतियों से जो है वो अलग ले जा करके और सामाजिक संदर्भ में इस कहानी के भावों को वह व्यक्त करते हैं। लेखक जो है वह अपने दूर के रिश्ते की बहन मालती, जिसे वह अपनी सखी कहते हैं, उनसे मिलने के लिए वह 18 मील जो है वह दूर जाते हैं। कहाँ जाते हैं? तो मालती जिसे वह सखी कहते हैं, उनसे मिलने के लिए वह 18 मील जो है वह पैदल चल करके पहुंचते हैं। मालती और जो लेखक हैं वो साथ में पले बढ़े हैं, खेलना कूदना, यहाँ तक कि कई बार जो दंड मिला है दोनों को साथ साथ मिला है। और स्वेच्छा एवं स्वच्छंदता तथा भ्रातृत्व के छोटेपन बंधनों से इनका जीवन जो है वह मुक्त बीता हुआ है। नेक्स्ट इसके आगे देखते हैं कि मालती जो है वो अब विवाहिता का जीवन जी रही है। मालती जो है वह एक बच्चे की माँ बन गई है। जीवन में परिवर्तन आया, बचपन बीता और मालती सयानी हुई। मालती की शादी हो गई और मालती अब जो है वह विवाहिता है और एक बच्चे की माँ है। वार्तालाप के क्रम में जब उतराव चढ़ाव आता है मालती और लेखक के बीच में, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय और मालती के बीच में जब वार्तालाप स्थापित होती है और कुछ उतराव चढ़ाव आता है तो लेखक यह अनुभव करते हैं कि मालती की आंखों में विचित्र सा जो है वह भाव है। मालती की आंखों में जो है वो दायित्व के निर्वहन का भाव है। वह पूरे मन से लेखक से बात नहीं कर रही है, तो वो उस भाव को मालती की आंखों में देख लेते हैं। मानो ऐसा लगता है जैसे मालती भीतर ही भीतर कुछ सोच रही है, कुछ चेष्टा कर रही है, किसी कार्य को करने के बारे में सोच रही है और किसी बीती बात को याद करने की चेष्टा कर रही है या किसी बिखरे हुए वायुमंडल को पुनः जगा करके गतिमान करने की जो है वह कोशिश कर रही है। या ऐसा लगता है जैसे किसी टूटे हुए व्यवहार तंतु को पुनर्जीवित करने की ओर चेष्टा में सफल न होकर के चिर विस्मृत हो गई हो मालती। मालती रोज कोल्हू के बैल की तरह जो है वह व्यस्त रहती है, रोज जो है वह कोल्हू के बैल की तरह कार्य करती रहती है। वातावरण, परिस्थिति और प्रभाव में ढलते हुए मालती का जीवन जो है वह एक गृहिणी के चरित्र को चरितार्थ करता है। जिस प्रकार से महिलाएं ग्रामीण परिवेश हो चाहे शहरी परिवेश हो, एक जो हाउस वाइफ होती है, एक जो गृहिणी होती है, उसके जीवन का जो चरित्र होता है, उस चरित्र को अब मालती जो है वह चंचल मालती विवाहित होने के पश्चात जब एक बच्चे की माँ बन जाती है तो कर्तव्यों का निर्वहन करती है और अत्यंत कलात्मक रीति से लेखक यहाँ इस पूरे दृश्य को जो है वह प्रस्तुत करते हैं। इसके आगे जो है इस कहानी में हम देखते हैं कि मालती की जब शादी हो गई है तो भाई मालती का पति कैसा है, मालती का पति कौन है? तो मालती का जो पति है वह डॉक्टर है और डॉक्टर पति जब काम पर चला जाता है तो काम पर चले जाने के बाद भी मालती सारा दिन काम करती रहती है। उसका पूरा जीवन जो है वह एकांकी में कटता है, अर्थात अकेले में कटता है। मालती यह देखती है कि उसका जीवन जो है वह उब और उदासी के बीच में यंत्रवत चल रहा है, अर्थात उसके जीवन में कोई खुशियाँ नहीं है, केवल काम ही काम है और किसी तरह के मनोविनोद, उल्लास और उसके जीवन में जो है वह कोई भी खुशियाँ नहीं रह गई है। जैसे ही वह अपने जीवन का भार ढोने में ही घुल रही हो, अर्थात उसका जीवन केवल अपने उस क्रियान्वयन के भार को ढोने में ही बीत रहा हो। इस प्रकार लेखक मध्यम वर्गीय भारतीय समाज में घरेलू स्त्री का जीवन और साथ ही साथ मनोदशा पर भावनात्मक रूप से जो है वो परिपूर्ण लेखनी करते हैं और समस्त मानव का जो ध्यान है वह गृहिणियों की ओर केंद्रित करते हैं। कहानी के गर्भ में अनेक सामाजिक प्रश्न जो है वह विचारोत्तेजक रूप में पैदा होते रहते हैं। अगला जो है वो प्रश्न देखेंगे बच्चों, ओ सदा नीरा पाठ में आए नौका विहार प्रसंग का वर्णन करें। ये भी 2012 में पूछा गया प्रश्न है बिहार बोर्ड के द्वारा। ये जितने भी प्रश्न है वो इंपॉर्टेंट प्रश्न है और उम्मीद करते हैं कि आप भली भांति जो है इसे पढ़ भी लिए होंगे, नहीं पढ़े होंगे तो व्याख्यात्मक ढंग से व्याख्या कर ही रहे हैं। अब ये नहीं बचना चाहिए क्योंकि अब ये जो टॉपिक छोड़ेगा वो बहुत पछताएगा। तो जितने भी विद्यार्थी हैं वो दो चीज़ पर काम करेंगे, खास करके हिंदी विषय में। सबसे पहला काम करेंगे कि जो भी प्रश्न है उसको वो बोर्ड मॉडल के तौर पर, बोर्ड मॉडल के तर्ज पर एक जगह लिख लेंगे। दूसरा काम ये करेंगे कि केवल याद करेंगे इसको तो पीछे रह जाएंगे। सारांश लिखना है, हिंदी साहित्य है, इसमें लेखनी प्रतिभा जो है वह बढ़ानी पड़ेगी। आप जितना हो सके उतना ज़्यादा से ज़्यादा लिखने का अभ्यास कीजिएगा, ठीक है ना। तो जब ज़्यादा से ज़्यादा आप लिखिएगा तो एक लेखन शैली जो विकसित होगी ना, तो आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा लिख पाइएगा। हिंदी साहित्य को तैयार करने के इन दो पहलुओं पर जरूर ध्यान दीजिएगा। एक तो आप कर ही रहे हो कि केवल याद कर रहे हो, ठीक है ना, बोर्ड मॉडल, साथ ही साथ आप उसे याद कीजिएगा, और तीसरा काम उसे आप लिखने का कोशिश कीजिएगा। राइटिंग स्किल होना सबसे ज़्यादा जरूरी है। अगला क्वेश्चन है, ओ सदा नीरा पाठ में आए नौका विहार प्रसंग का वर्णन करना है। तो ओ सदा नीरा जो पाठ है वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो जगदीश चंद्र माथुर जी के द्वारा जो है यह लिखा गया है। और जगदीश चंद्र माथुर जी द्वारा रचित ओ सदा नीरा अध्याय में जो है ये एक निबंध के रूप में इसे प्रस्तुत किया गया है। साथ ही साथ गंडक नदी को निमित्त बना करके, गंडक नदी को आधार बना करके ओ सदा नीरा अध्याय की जो है वह रचना की है जगदीश चंद्र माथुर जी ने। और साथ ही साथ इसमें संस्कृति और जीवन प्रवाह को भी जो है वो अतरंग झांकियों के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। जीवन के संस्कृति और साथ ही साथ जीवन प्रवाह को कि किस प्रकार से जीवन धारा चल रही है मनुष्यों की, उसको जो है वह गंडक धरी सॉरी गंडक नदी को जो है वो आधार बना करके और अतरंग दृश्यों और अतरंग झांकियों के द्वारा जो है वो प्रस्तुत करने का कार्य किया गया है। किसके द्वारा? तो जगदीश चंद्र माथुर जी के द्वारा। साथ ही साथ जो स्वयं गंडक नदी के तरह प्रवाह दिखलाई पड़ता हो, वो सदा नीरा पाठ में आए नौका विहार प्रसंग का बहुत ही मनमोहक जो है वह प्रसंग है। और गंडक नदी में नौका विहार अनुभव और गंडक नदी में नौका विहार अनुभव लेखक को प्राप्त है। उनका कहना है कि गंडक नदी में नौका विहार बहुत ही मनमोहक लगता है। नौका विहार होने से गंडक नदी के बारे में जानकारी प्राप्त होती है और साथ ही साथ गंडक नदी के किनारे की संस्कृति और जीवन प्रवाह के बारे में भी नौका विहार से विशेष अनुभव के रूप में उन्हें ज्ञान प्राप्त होता है कि आखिर गंडक नदी किस प्रकार से प्रलय का रूप धारण करती है और किस प्रकार से गंडक नदी के किनारे किनारे बड़े बड़े गड्ढों में जो है वह पानी भरा हुआ है और झील का रूप लिए हुए है। तो इनके विषय में तब पता चलता है जब लेखक जगदीश चंद्र माथुर जी क्या करते हैं, नौका विहार करते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि गंडक नदी के किनारे जो जामुन के वृक्ष लगे हुए थे वो जामुन जब पक जाते थे तो गंडक नदी में जब गिरते थे तो जो गंडक नदी का पानी होता था वह औषधीय गुणों से युक्त हो जाया करता था। इसकी व्याख्या भी जगदीश चंद्र माथुर जी ने इस ओ सदा नीरा अध्याय में की है। अगला प्रश्न है, तुमुल कोलाहल कविता का भावार्थ लिखें। ये भी जो है वह 2012 में आया हुआ प्रश्न है। 2012 में बिहार बोर्ड के द्वारा यह पूछा गया प्रश्न है कि तुमुल कोलाहल कलह में जो कविता है इसका जो है वो भावार्थ लिखना है। तो ये जो प्रस्तुत तुमुल कोलाहल कविता है वो कहाँ से ली गई है? तो कामायनी से ली गई है। कहाँ से ली गई है? कामायनी से ली गई है। तो प्रस्तुत कविता कामायनी महाकाव्य से ली गई है। श्रद्धा के गर्भस्थ शिशु से मनु को ईर्ष्या होती है। किससे ईर्ष्या होती है? तो श्रद्धा के गर्भस्थ शिशु से मनु को जो है वो ईर्ष्या होती है और वे उसे छोड़ करके शाश्वत प्रदेश चले जाते हैं। साथ ही साथ वहां उन्हें ईड़ा से भेंट होती है और मनु ईड़ा के सहयोग से जो है वो शाश्वत प्रदेश शाश्वत प्रदेश को ज्ञान विज्ञान के सहारे भौतिक सुख समृद्धि से परिपूर्ण कर देते हैं। मनु ईड़ा पर आसक्त होकर के उससे बलात्कार करना चाहते हैं। इस पाप कर्म के चलते प्रजा जो है वह क्रुद्ध हो जाती है और दैव विक्षुब्ध हो उठता है, युद्ध होता है और मनु मूर्छित हो जाते हैं। मनु पहुंचती है, इसी प्रसंग में श्रद्धा उपयुक्त गीत गाती है और इस गाती हुई गीत को खोजती हुई पारिवारिक जंजाल में फंसे नहीं होने के चलते अतः उन्हीं के द्वारा संभव है कि अपनी संपूर्ण ऊर्जा के साथ अपने देश और समाज की सेवा कर सकें। राजनीतिक, सामाजिक और शासकीय संरचना को प्रभावित करती है। अतः विद्यार्थियों को इसमें सक्रिय भागीदारी का निर्वाह करते हुए अपने देश समाज की सेवा के लिए प्रस्तुत होना चाहिए। नेक्स्ट जो है, ये जो अभी हम देख रहे हैं यह तुमुल कोलाहल कविता का भावार्थ। तुमुल कोलाहल कविता जो है वो महाकाव्य कामायनी से ली गई है और तुमुल कोलाहल कलह में जो भाव है वो यहाँ पर व्यक्त किया गया कि मनु और ईड़ा के बीच में जो है वो क्या संबंध है। तो प्रस्तुत कविता जो है वो महाकाव्यानी से ली गई है और श्रद्धा के गर्भस्थ शिशु से मनु को ईर्ष्या होती है। जो गर्भ में शिशु पल रहा है उससे मनु को ईर्ष्या होती है। वे उसे अर्थात श्रद्धा को छोड़ करके और शाश्वत प्रदेश चले जाते हैं और वहां उन्हें ईड़ा से भेंट होती है। साथ ही साथ मनु ईड़ा के सहयोग से शाश्वत प्रदेश को ज्ञान विज्ञान के सहारे भौतिक सुख समृद्धि से परिपूर्ण कर देते हैं, परंतु मनु ईड़ा पर आसक्त हो जाते हैं और उससे बलात्कार करना चाहते हैं। इसलिए इस पाप कर्म से प्रजा जो है वह क्रुद्ध हो जाती है और दैव विक्षुब्ध हो उठते हैं। युद्ध होता है और मनु मूर्छित हो जाते हैं, मनु पहुंचते हैं। तो इसी प्रसंग में श्रद्धा उपयुक्त गीत गाती है, अर्थात तुमुल कोलाहल में यह गीत गाती है। तो खोजती हुई पारिवारिक जंजाल में फंसे नहीं होने के कारण अतः यह उन्हीं के द्वारा संभव है कि वे अपनी संपूर्ण जो है वह ऊर्जा के साथ अपने देश और समाज की सेवा कर सकेंगे। राजनीति, सामाजिक और शासकीय संरचना को यह जो है वो कविता प्रवाह प्रभावित करती है। अतः विद्यार्थियों को इसमें सक्रिय भागीदारी का निर्वहन करते हुए अपने देश और अपने समाज की सेवा के लिए प्रस्तुत होना चाहिए, अग्रणी भूमिका निभाना चाहिए। इसके बाद जो है वो अगला प्रश्न आता है कि गांधी जी के शिक्षा संबंधी आदर्श क्या थे, यह भी जो है वह 2012 में पूछा गया प्रश्न है। गांधी जी के शिक्षा संबंधी आदर्श क्या थे, शिक्षा के विषय में वो क्या बात करते हैं, गांधी जी विद्यार्थियों को किस रूप में देखना चाहते हैं। तो गांधी जी उन तीनों विद्यालयों में सरकार की शिक्षा नीति के आधार पर नपा तुला पाठ्यक्रम चालू नहीं किया जाना चाहिए, ऐसी बात कहते हैं। क्योंकि ये कहते हैं कि शिक्षा वो नहीं है जो केवल और केवल किरानी पैदा करे। ये कहते हैं कि गांधी जी मूल रूप से अगर देखा जाए तो उन तीनों विद्यालयों में सरकारों के द्वारा जो शिक्षा नीति के आधार पर नपा तुला पाठ्यक्रम होता था उसको वह चालू नहीं किया जाना चाहिए, इस पक्ष में थे। साथ ही साथ गांधी जी वे पुरानी लीक से हट करके पठन पाठन की व्यवस्था को करना चाहते थे। वह ब्रिटिश सरकार की शिक्षा पद्धति को अनुपयुक्त मानते थे, अर्थात ब्रिटिश सरकार जिसमें लॉर्ड मैकाले ने शिक्षा व्यवस्था को परिवर्तित कर दिया था, जब उसने यहाँ देखा था कि गुरुकुलों में बहुत ही बेहतरीन शिक्षा व्यवस्था है और यहाँ के जो बच्चे हैं वह गुरुकुल में पढ़ करके और बेहतरीन शिक्षा अर्जित करके जीवन में काफ़ी आगे बढ़ रहे हैं, तो लॉर्ड मैकाले ने यहाँ की उस शिक्षा व्यवस्था को ही समाप्त कर दिया। और समाप्त करने के बाद यहाँ पर लॉर्ड मैकाले ने अपनी शिक्षा व्यवस्था को स्थापित किया और गांधी जी उस शिक्षा व्यवस्था के पुनर्जोर जो है वह विरोध करते थे, विरोधी थे। उनके अनुसार छोटे बच्चों को चरित्र और बुद्ध का विकास करने के बजाय जो है वह उन्हें पद्धति, वो पद्धति जो ब्रिटिश सरकार उन्हें पढ़ा रही है उन्हें बौना बनाती है। यानी महात्मा गांधी जी कहते हैं कि ऐसी शिक्षा पद्धति अब स्कूलों में चलाई जा रही है ब्रिटिश शासनकाल के दौरान, जो बच्चों के बुद्धि को विकसित करने के बजाय पंगु बना रही है, जो उन्हें जीवन में आगे बढ़ने के बजाय दास्ता की बेड़ियों में बांधने का काम कर रही है। उनका मुख्य उद्देश्य ये था कि बच्चे ऐसे पुरुष और महिलाओं के संपर्क में आए जो सुसंस्कृत हों, सुसभ्य हों। अर्थात गांधी जी कह रहे हैं कि बच्चे ऐसे लोगों के संपर्क में आए जो लोग सुसंस्कृत हों, सुसभ्य हों। अर्थात शिक्षक कैसा होना चाहिए, तो शिक्षक जो है वो सुसंस्कृत होना चाहिए, सभ्य होना चाहिए और बच्चे वैसे लोगों के संपर्क में आने चाहिए।
शिक्षक ऐसे होने चाहिए कि अगर कुछ विद्यार्थी गलती कर रहा है तो दो तड़ाप लगा दिए तुरंत, उससे कोई समझौता नहीं। ये नहीं कि क्लास में आज के वर्तमान समय में क्लास में विद्यार्थी बैठा हुआ है पीछे और पबजी खेलने में लगा हुआ है, मोबाइल अपना यूज़ कर रहा है और टीचर जो है वो खड़े होकर के देख रहे हैं और कुछ बोल नहीं रहे हैं। हम जिस देश में रहते हैं उस देश में महात्मा गांधी का एक अलग दर्जा है और महात्मा गांधी जी ये बात बता रहे हैं कि शिक्षक ऐसे होने चाहिए जो सुसंस्कृत होने चाहिए, सुसभ्य होने चाहिए। और ये सभ्यता के अंतर्गत आता है कि क्लास में कोई भी विद्यार्थी मोबाइल यूज नहीं करना चाहिए, क्लास में कोई भी विद्यार्थी इनडिसिप्लिन एक्टिविटी नहीं करना चाहिए, क्लास में कोई भी विद्यार्थी जो है वो गलत आचरण नहीं करते हुए पकड़े जाना चाहिए। और इसके विषय में गांधी जी कहते हैं कि बच्चों को ऐसे महिलाओं और ऐसे पुरुषों के संपर्क में आना चाहिए जो सुसभ्य हों, सुसंस्कृत हों और साथ ही साथ निष्कलुष चरित्र के हों, अर्थात उनके चरित्र पर कोई दाग न हो। इसे ही गांधी जी वस्तुतः शिक्षा मानते थे, क्योंकि ऐसे ही लोग बच्चों को जब शिक्षा देंगे तो हमारा समाज, हमारा राष्ट्र मजबूत बनेगा। उनकी दृष्टि में अक्षर ज्ञान इस उद्देश्य की प्राप्ति का एक साधन मात्र है। <clears throat> डायरी का लिखा जाना क्यों मुश्किल है, यह भी 2012 में पूछा गया प्रश्न है। 2012 में पूछा गया प्रश्न है कि डायरी का लिखा जाना क्यों मुश्किल है। डायरी, डायरी का लिखा जाना एक कठिन कार्य है। कठिन कार्य इसलिए है क्योंकि जो व्यक्ति डायरी लिखता है वो नियमित एवं संयमित अपने जीवन के हर एक परिवेश, हर एक घटनाओं को उस डायरी में अंकित करता है, हर एक बिंदुओं को उस डायरी में वह लिखता है। तो डायरी लिखना एक कठिन कार्य है और यह केवल और केवल वही व्यक्ति कर सकता है जो नियमित रूप से संयमित जीवन जीता हो, अर्थात वह केवल बेहतरीन चीज़ों को ही अपने जीवन में संपादित करता हो, अपने जीवन में संयमित जीवन जीता हो, अर्थात संयम से जीवन जीता हो। निर्णय जितने भी लिए जाते होंगे उसके जीवन में वो संयम से लिए जाते होंगे। कितनी भी विषमताएं आ जाती होंगी वो अपने चरित्र को निष्कलुष रखने के लिए, निष्कलंक रखने के लिए बहुत ही संयमित ढंग से जीवन जीता होगा। और जो आलसी लोग होते हैं, जो लापरवाह लोग होते हैं, जो साथ ही साथ लक्ष्य विहीन लोग होते हैं, जो दिशा विहीन लोग होते हैं, वो कभी भी डायरी नहीं लिख सकते हैं। इसलिए यह एक मुश्किल काम है। डायरी लिखना बहुत ही कठिन काम है और पूरी मानसिक तटस्थता जो है, पूरी मानसिक स्थिरता जो है, वह जब लग जाती है, पूरी मानसिक स्थिरता को जब कोई व्यक्ति, पूरी मानसिक तटस्थता को जब कोई व्यक्ति प्राप्त कर लेता है, तभी वह डायरी लिखने का कार्य संपादित कर सकता है। तो डायरी का लिखा जाना एक कठिन कार्य है। यह वही व्यक्ति लिख सकता है जो नियमित एवं संयमित जीवन जीता है। आलसी, लापरवाह, लक्ष्य विहीन, दिशा विहीन व्यक्ति डायरी नहीं लिख सकता है। इसीलिए यह एक मुश्किल काम है और पूरी मानसिक तटस्थता से ही यह कार्य संपादित हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे और अगला क्वेश्चन क्या है कि अगला क्वेश्चन है कि पुत्र को, पुत्र को छौना, छौना मतलब होता है क्या? तो छौना मतलब होता है जो गाय का बछड़ा होता है, उसे छौना कहा जाता है। तो पुत्र को छौना कहने में क्या भाव छिपा है, उद्घाटित करें। ये भी जो है वो 2012 में पूछा गया प्रश्न है। 2012 में पूछे गए इन प्रश्नों की एक विशेषता ये है कि आपको जो भी प्रश्न दिए जा रहे हैं, इससे पहले वाले वीडियो में 2011 के जो प्रश्न हैं उनको मैंने बताया है। तो 2012 में जो आने वाले ये प्रश्न आए हुए ये जो प्रश्न हैं, इन प्रश्नों से भी कुछ प्रश्न आपके आगामी 2024 की परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो आप बेहतरीन ढंग से तैयारी कीजिएगा। जितने भी बोर्ड मॉडल टॉपिक्स हैं उसको आप जरूर देखते रहिएगा। इसका नोट्स जो है वो Telegram group में हम जरूर सेंड कर देंगे, वीडियो का लिंक भी सेंड कर देंगे। जो भी नए विद्यार्थी हैं वो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो Telegram group का लिंक है, आप उसे क्लिक करके और Telegram group में ज्वाइन कर सकते हैं। आपका और हमारा साथ बना रहे, इसके लिए आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है इसका सारा नोट्स प्रोवाइड करेंगे। आप उसे प्रिंट करा करके और पढ़ते रहेंगे। जब तक फाइनल एग्जाम नहीं हो जाता है तब तक जुड़े रहना है, बेहतरीन कंटेंट को पढ़ना है। ज़्यादा वीडियो शूट नहीं करेंगे, केवल वही शूट करेंगे जो एग्जाम में आ सकते हैं, जैसे कि board model objective topics, board model subjective topics, जो बोर्ड मॉडल लॉन्ग टाइप और शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आंसर है वो, साथ ही साथ जो ऐसे कुछ संभावित प्रश्न जो आगामी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। ज़्यादा वीडियो भी लंबा नहीं करेंगे, मुश्किल से मुश्किल आपका ऑनलाइन जो है वो एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शूट करेंगे तो दो दो वीडियो शूट करेंगे और आपको वो प्रोवाइड कराते रहेंगे। लेकिन अंतिम एग्जाम तक लगभग 2023 तक, 2023 तक शुरू से लेकर के 2008 से लेकर के 2023 तक जितने प्रश्न हैं जो बिहार बोर्ड के द्वारा पूछे गए हैं सारे के सारे आपको बता दिए जाएंगे। तो आप इस तरह से कंप्लीट तैयारी करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी देखते हैं, क्वेश्चन है कि पुत्र को छौना कहने में क्या भाव छुपा है, उद्घाटित करें। तो छौना का अर्थ क्या होता है? छौना का अर्थ होता है हिरण, गाय आदि पशुओं का जो बछड़ा होता है, जो बच्चा होता है, उसे छौना कहा जाता है। साथ ही साथ पुत्र वियोग जो शीर्षक कविता है, और इस पुत्र वियोग कविता में जो कवित्री हैं उन्होंने छौना शब्द का प्रयोग अपने बेटे के लिए किया है। इनके बेटे की जो है वह मृत्यु हो जाती है, असामयिक निधन हो जाता है, और उस असामयिक निधन में जब वह पुत्र की याद में बिलखती है तो वो अपने बेटे को छौना कहती है। वो अपने बेटे को हिरन और गाय का जैसे बच्चा होता है उसे छौना कहा जाता है, तो वो भी अपने बच्चे को छौना कहती है, उनकी याद में भी बिलख रही है और बेटे के लिए वो छौना शब्द का उपयोग करती है। हिरण अथवा बाघ का जो बच्चा, हिरण अथवा बाघ का बच्चा बड़ा भोला तथा सुंदर दिखता है, इसके अतिरिक्त चंचल तथा तेज भी होता है। अतः कवयित्री द्वारा अपने बेटा को छौना कहने के पीछे यह विशेष अर्थ भी हो सकता है कि वह अपने बेटे की चंचलता को जो है वह दिखाती है छौना शब्द का इस्तेमाल करके, या वह अपने बेटे की सुंदरता को दिखाती है। वैसे बच्चा कोई भी हो बड़ा सुंदर होता है, बच्चा कोई भी हो बड़ा सुंदर होता है। बच्चे से सबको प्रेम करना चाहिए।
कवित्री भी अपने असामयिक मृत्यु को प्राप्त हुए पुत्र को याद करके बिलखती हैं और उसे छौना कह करके संबोधित करती हैं। अगला देखेंगे, अगला प्रश्न क्या है? तो अगला प्रश्न है कि जन जन का चेहरा एक से कवि का क्या तात्पर्य है? ये भी 2012 में जो है वह पूछा गया प्रश्न है। 2012 में पूछा गया प्रश्न है कि जन जन का चेहरा एक से कवि का क्या तात्पर्य है? तो जन जन का चेहरा एक, चाहे वह अमेरिका का हो, चाहे वह यूरोप का हो, चाहे वह किसी भी देश, किसी भी प्रांत, किसी भी पुर का हो, सबके संघर्ष की दास्ता एक, जन जन का चेहरा एक। जन जन का चेहरा एक कविता में जो कवि हैं वो अपने एक विशिष्ट और व्यंजनात्मक और व्यापक अर्थ में जो है वह एक जन जन का चेहरा एक का जो अर्थ है वह समेटे हुए इस कविता की रचना करते हैं। कवि के कहने का तात्पर्य यह है कि जनता दुनिया के समस्त देशों में संघर्ष कर रही है एक बेहतर जीवन को प्राप्त करने के लिए, एक सुंदर जीवन को प्राप्त करने के लिए जनता सुबह से लेकर के शाम तक संघर्ष कर रही है। निरंतर जो है वह आगे बढ़ने के लिए, जीवन पद्धति को बेहतर बनाने के लिए, अपने पारिवारिक दायित्वों की पूर्ति करने के लिए विश्व का कोई भी प्रांत हो, कोई भी पूर्व हो, कोई भी जो है वह क्षेत्र हो, वहाँ की जनता जो है वह बेहतरीन ढंग से अपने कार्यों का संपादन कर रही है। और सभी जगह जो है वो प्रत्येक व्यक्तियों का जो चेहरा है इसी संघर्ष के चलते एक समान हो जाता है। उनकी मुख की जो आकृति होती है वह किसी भी प्रकार भिन्न नहीं है। सबका चेहरा पसीने से जो है वह डूबा हुआ है और इस सोच में डूबा हुआ है कि कैसे भविष्य को बेहतर किया जाए। साथ ही साथ हम ये देखते हैं कि यहाँ पर जो कवि हैं वो ये बताते हैं कि विश्व बंधुत्व एवं उत्पीड़न जनता को सतत संघर्षरत के रूप में व्यक्त करती है। साथ ही साथ उसी की पीड़ा का वर्णन कवि यहाँ जन जन का चेहरा एक अध्याय में कर रहे हैं। जन जन का चेहरा एक अध्याय में कवि जो है वो क्या दिखा रहे हैं? तो कवि जो है वह सभी संघर्षशील मनुष्यों के स्वरूपों को दिखा रहे हैं कि वह चाहे किसी भी देश का हो, किसी भी प्रांत का हो, किसी भी पुर का हो, सबका चेहरा एक है। अगला देखेंगे क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, उन्नीसवीं सदी के पूर्व खड़ी बोली हिंदी के विकास पर प्रकाश डालें। बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 2012 में पूछा गया है। हो सकता है कि यही प्रश्न जो है कि पूर्व खड़ी बोली हिंदी के विकास पर प्रकाश डालना है, यही प्रश्न 2024 में भी आ सकता है। खड़ी बोली हिंदी है ना, तो उन्नीसवीं शताब्दी से पूर्व खड़ी बोली जो हिंदी थी वह उसका समुचित ढंग से विकास हो गया था। यानी उन्नीसवीं शताब्दी में जो पूर्व खड़ी बोली हिंदी थी इसका समुचित विकास हो गया था। लगभग हर एक क्षेत्र में, हर एक प्रांत में, हर एक पूर्व में सभी लोग हिंदी बोल रहे थे। हिंदी व्यापक स्तर पर जो है वो विकसित हो चुकी थी और उस समय खड़ी बोली हिंदी को जो है वो दो विभिन्न भागों में या काल को विभिन्न भागों में बांटा गया। जैसे एक था, दो नहीं, विभिन्न भागों में बांटा गया, जैसे आदिकाल, भक्ति काल तथा रीति काल। तो आदिकाल में खड़ी बोली हिंदी का जो है वह समुचित विकास हुआ और चंद्रबरदाई जो थे वो इस समय के एक महान कवि थे। कब? तो ये आदिकाल की बात की जा रही है। आदिकाल में जो खड़ी बोली थी हिंदी वह लगभग विकसित हो चुकी थी और चंद्रबरदाई इस समय के सबसे बड़े कवि थे। उन्होंने ही कहा था कि चार बास बाईस गज अष्ट अंगुल परमाण ता ऊपर सुल्तान है, मत चूको चौहान। और पृथ्वीराज चौहान ने शब्द विधि बाण लेकर के और मार दिया। तो चंद्रबरदाई आदिकाल के कवि थे और उस समय खड़ी बोली हिंदी जो है वह काफी विकसित हो चुकी थी। उन्होंने पृथ्वीराज जासो, उन्होंने पृथ्वीराज रासो, सॉरी पृथ्वीराज रासो नामक ग्रंथ की रचना की थी। भक्ति काल में देखा जाए तो खड़ी बोली हिंदी का समुचित विकास हुआ और इस काल की मुख्य विशेषता ईश्वर की भक्ति थी। भक्ति काल में जो खड़ी बोली हिंदी विकसित हुआ उस समय ईश्वर की भक्ति सबसे अग्रणी थी। साथ ही साथ तुलसीदास, सूरदास, मीरा, सगुण ईश्वर, राम कृष्ण आदि की भक्ति करते हुए इन्होंने खड़ी बोली को विकसित करने का काम किया, खड़ी बोली को जन जन तक पहुंचाने का काम किया। क्योंकि जब भक्ति गायन खड़ी बोली में की जाती थी तो उस समय जन जन तक ये खड़ी बोली हिंदी पहुंचती थी। मान लीजिए कि मीरा बाई ने जो है वो गाया कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई। सूरदास की इसी तरह से जो पंक्तियां हैं कि कबहू का अम्ब अवसर पाई, मेरी ओ सुध ध्याई भी, कछु करुण कथा चलाई। तो ये जो पद है वो खड़ी बोली में है, खड़ी बोली हिंदी में है। तो ये खड़ी बोली हिंदी में जब कोई भी अगर ये भजन गाता है, ये पद गाता है, तो वो भी खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग करता है। तो जनमानस तक ये खड़ी बोली हिंदी जो है वो भक्ति काल में पहुंची है। धीरे धीरे यह विकसित होती गई खड़ी बोली हिंदी, ठीक है ना। इसके बाद जो है वो आता है कि जो ये तुलसीदास जी हैं, सूरदास जी हैं, मीराबाई हैं, ये सब सगुण काव्य के अंतर्गत आते हैं। निर्गुण काव्य के अंतर्गत पुनः दो विभाजन मिलते हैं। और कबीर आदि संतों ने जो है वो ज्ञान के बल पर ईश्वर की साधना की, अतः इनके काव्य को जो है वो ज्ञान मार्गी काव्य या संत काव्य कहा जाता है। किस किसने? तो कबीर आदि संतों ने ज्ञान के बल पर जो है वो ईश्वर की आराधना की है, ईश्वर की साधना की है, और इसीलिए इन्हें जो है वो ज्ञान मार्गी काव्य या संत काव्य कहा जाता है। दूसरी ओर जायसी आदि कवियों ने प्रेम तत्व को आधार बनाकर कविता लिखी है, अतः उनके काव्य को प्रेम काव्य की संज्ञा दी जाती है। सगुण काव्य के अंतर्गत भी राम भक्ति काव्य और कृष्ण भक्ति काव्य नाम से दो काव्य धाराएं चलती हैं। राम भक्ति के मुख्य कवि तुलसी तथा कृष्ण भक्ति के प्रमुख कवि सूर, तुलसी, नंददास और रसखान, मीराबाई आदि हैं। इसके बाद जो है वो छायावादी कवियों के बारे में जो है वो बताना है कि छायावादी या छायावाद के प्रमुख प्रवृत्तियों का जो है वो उल्लेख करना है। ये भी जो है वह 2012 में पूछा गया प्रश्न है। 2012 में पूछे गए प्रश्न आप देख रहे हो ना कितने प्रभावी प्रश्न है। ऐसे ही प्रश्न आपके 2024 में भी आएंगे। मुख्य रूप से आप जो है वह कवियों का परिचय जरूर याद रखिएगा, सूरदास जी का परिचय याद रखिएगा, है ना। इसके बाद जो है वह तुलसीदास जी का जो है वह परिचय याद रखिएगा। तुलसीदास जी के बाद जो है आप याद रखिएगा मीराबाई, मीराबाई का भी परिचय याद रखिएगा। साथ ही साथ जो है वो काव्य खंड के विषय में जरूर आप अध्ययन कीजिएगा। इसके बाद आप एक और पॉइंट रखिएगा और काव्य खंड के बाद जो है वो एक और पॉइंट होगा किसके बारे में, तो वो होगा पुत्र वियोग के बारे में। ये सब कविताएं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। पुत्र वियोग जो है ये टॉपिक जो है वो बोर्ड मॉडल है पुत्र वियोग, तो इससे संबंधित जितने भी प्रश्न हैं आप उसे जरूर तैयार कीजिएगा। नेक्स्ट जो है वो हम देख रहे हैं कि छायावाद की प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख करना है। तो जो भी छायावादी काव्य आंदोलन चल रहा था उसके पीछे भारतीय सांस्कृतिक नवजागरण की भूमिका जो है वो काफी महत्वपूर्ण थी। भारतीय सांस्कृतिक नवजागरण की भूमिका छायावाद के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण थी, क्योंकि छायावादी प्रवृत्ति का जो भाग है वह प्रभाव उसका सन 1920 से लेकर के 1940 ईस्वी तक रहा, लगभग 20 साल तक रहा। छायावाद का प्रभाव कब तक रहा? तो छायावाद का प्रभाव लगभग 20 साल तक रहा, 1920 से लेकर के 1940 ईस्वी तक। और इस छायावाद के इस संपूर्ण काल पर जो प्रभाव रहा वो भारतीय सांस्कृतिक नवजागरण का रहा। और आधुनिक युग के हिंदी काव्य में अगर देखा जाए तो आधुनिक युग के हिंदी काव्य में मुख्य रूप से इसके अंतर्गत, इस प्रवृत्ति के अंतर्गत जो मूल रूप से आगमन आता है वह कारण अत्यंत ही सुस्पष्ट है। सन 1920 के पूर्व जो सामाजिक, धार्मिक एवं दार्शनिक आंदोलन चल रहे थे, 1920 ईस्वी से पहले, 1920 ईस्वी से पहले जो सामाजिक आंदोलन चल रहे थे, जो धार्मिक आंदोलन चल रहे थे, वो सब कारण थे छायावाद पर भारतीय नवजागरण का प्रभाव डालने का। छायावाद पर सबसे ज्यादा प्रभाव भारतीय सांस्कृतिक नवजागरण का ही पड़ा, क्योंकि 1920 ईस्वी से पहले जो भी आंदोलन चल रहा था, वो चाहे सामाजिक आंदोलन हो, चाहे वह धार्मिक आंदोलन हो, चाहे दार्शनिक आंदोलन हो, उसने छायावाद की कविता को काफी हद तक प्रभावित किया और छायावादी कविता को उसने हद से ज्यादा प्रभावित किया। निराला की राम की शक्ति पूजा शीर्षक कविता पर रामकृष्ण देव और विवेकानंद का जो है वो प्रभाव है। अनामिका की अने-, अनेकासह कविताएं भी जो है वो विवेकानंद एवं रामकृष्ण के दर्शन से प्रभावित है। छायावाद नए युग के सपनों के अनुकूल मानवीय संबंधों की स्थापना का प्रयास था। पंत, प्रसाद, निराला एवं महादेवी ने द्विवेदी युगीन जो द्विवेदी युगीन बाह्य जो है वह नैतिकता को अस्वीकार करते हुए विवाह को आरोपित न मान करके प्रेम का जो है वह आधार बना दिया, यानी प्रेम को जो है वो आधार बना करके और शादी विवाह को प्रतिष्ठित करने का जो है वह काम किया है। साथ ही साथ छायावादी कवि प्रेम के लिए आज़ादी चाहते थे। महादेवी विवाह के प्रचलन स्वरूप कन्यादान का विरोध करती थी। महादेवी वर्मा जो थी वो विवाह के बाद कन्यादान का विरोध करती थी। ये 1920 से पहले ये सब आंदोलन चल रहे थे, सामाजिक आंदोलन और धार्मिक आंदोलन। छायावादी कवियों की समझ में सच्चा प्रेम कभी भी अनैतिक नहीं होता है। ये सही बात है कि जो सच्चा प्रेम होता है वह कभी भी अनैतिक नहीं होता है, अनैतिकता उसमें नहीं होती है। आजकल के प्रेम में अगर देखा जाए तो अनैतिकता ही भरी हुई है, लेकिन जिसमें अनैतिकता है वह सच्चा प्रेम नहीं हो सकता है। ये आपको भी समझ हो जानी चाहिए, ये आपको भी गांठ बांध लेना चाहिए। जहां अगर किसी व्यक्ति विशेष के प्रभाव में आकर के आप कुछ अनैतिक कृत्य करने लग रहे हैं तो आप समझ जाइए कि आप उस व्यक्ति से सच्चा प्रेम नहीं करते हैं। और यही जो है वो छायावादी कवियों की भी जो है वो आधारशिला रही है। विचारों के मंथन के बाद उपज यह एक बहुत ही सुंदर विचार आया कि सच्चा प्रेम कभी भी जो है वो अनैतिक नहीं होता है। नेक्स्ट इसके बाद है कि आदमी यथार्थ को जीता ही नहीं, यथार्थ को रचता भी है। ये भी 2012 में पूछा गया प्रश्न है। 2012 में पूछा गया ये प्रश्न है कि आदमी जो है वो यथार्थ को नहीं जीता है बल्कि यथार्थ को रचता भी है। इसका मतलब क्या हुआ, जैसा जीवन है उस जीवन को केवल इंसान जीता नहीं है बल्कि उस जीवन को वो रचने का भी काम करता है। कठिनाइयों में जीवन जी रहा है तो उस कठिनाइयों में जीवन जीने के उस तरीके से प्रेरणा लेकर के इतनी मेहनत करता है कि उस यथार्थ को वो रच भी देता है, अर्थात सुंदर परिस्थितियों की ओर भी चला जाता है। आदमी यथार्थ को जीता रहता है, अनेक घटनाएं उसके सामने से गुजरती रहती है, वह चाहने पर भी उसे ही जीना पड़ता है, उसी घटनाओं में उसे जीवन यापन करना पड़ता है। दुनिया में अगर आए हैं तो जीना ही पड़ेगा, ये वक्तव्य वो व्यक्त करते हैं और जीवन जीते रहते हैं। साधारण तौर पर जीवन जीते हैं कि दुनिया में आए हैं तो जीना ही पड़ेगा। विवशता इस वाक्य में दिखती है। जीवन पर अगर जहर है तो जहर पीना ही पड़ेगा। कहते हैं कि जीवन में अगर जहर है तो जहर पीना पड़ेगा और इस दुनिया में आए हैं तो जीना पड़ेगा। ये वक्तव्य के द्वारा जो है वो एक सीधा साधा जो जीवन है, साधारण जीवन जीते हैं। मूल रूप से अगर कहा जाए तो जितने भी रचनाकार हैं वह यथार्थ को बताते हैं, रचते हैं, और साधारण आदमी भी उन रचनाओं को क्या करता है तो साधारण आदमी भी उन रचनाओं को बनाता है, बिगाड़ता है और रचता भी रहता है। अगला क्वेश्चन है कि जिस पुरुष में नारीत्व नहीं अपूर्ण है। भाई सही बात है, पुरुष में जो है वो स्त्रीत्व का गुण होना चाहिए। स्त्रीत्व का गुण होने का मतलब कि पुरुष में जो है वो नारीत्व का गुण होना चाहिए। नारीत्व में क्या होता है तो पुरुष में करुणा होनी चाहिए जो नारियों में होती है, पुरुष में दया होनी चाहिए जो नारियों में होती है, पुरुष में मातृत्व प्रेम भी होना चाहिए अपने शिशु के प्रति, अन्य बच्चों के प्रति जो नारी में होती है। किसी दूसरे का बच्चा रो रहा है और दूसरी नारी का हृदय जो है वह व्याकुल हो जाता है, ए अपने बच्चे को देखो बच्चा रो रहा है।
बच्चे का एक किलकारी जो है वह सुनती है तो उसका चेहरा खिल जाता है। वैसे ही पुरुष का भी व्यक्तित्व होना चाहिए। किसी बच्चे की किलकारी को सुन करके वह भी प्रसन्नचित्त हो जाना चाहिए, सारे दुखों से उसका मन मस्तिष्क जो है वह मुक्त हो जाना चाहिए। तो सही बात है कि जिस पुरुष में नारीत्व नहीं वह अपूर्ण है। यह जो प्रस्तुत पंक्तियां हैं वो हमारी पाठ्य पुस्तक दिवंगत भाग दो के रामधारी सिंह दिनकर के निबंध अर्धनारीश्वर से ली गई है। निबंधकार दिनकर जी कहते हैं कि नारी में दया होता है, नारी में सहिष्णुता होती है, नारी में करुणा होती है, अर्थात नारी के जितने भी समस्त गुण हैं वो भीरुता और स्त्रियोचित जैसे गुण जो है वह नारी में पाए जाते हैं। सभी गुण तो पाए ही जाते हैं, लेकिन उसमें भीरुता भी पाई जाती है और स्त्रियोचित गुण समस्त पाए जाते हैं। इन गुणों के कारण नारी जो है वो हमेशा ही विनाश से बची रहती है। इसी गुणों के कारण जो नारी है वह महायुद्ध से बची रहती है। दया के कारण ही जो नारी होती है वह देवी कहलाती है, उसे हम देवी कहते हैं। कहते तो हैं यत्र नारी पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, जहां नारियों की पूजा होती है वहां देवताओं का वास होता है। तो नारियां जो हैं वो देवी कहलाती हैं। भीरुता के कारण अनावश्यक यह विनाश से बची रहती हैं, गंभीरता के कारण यह अनावश्यक विनाश से बची रहती हैं। यदि इन्हीं गुणों का अंगीकार, यदि इन्हीं गुणों को अपनाने का कार्य पुरुष कर ले तो पुरुष के पुरुषार्थ में कोई दोष नहीं आता है, बल्कि उसका पुरुषार्थ पूर्ण हो जाता है। और इसीलिए निबंधकार अर्धनारीश्वर की कल्पना करते हैं और अर्धनारीश्वर की कल्पना करते हुए वे कहते हैं कि जिस पुरुष में स्त्री का गुण है, जिस पुरुष में स्त्रियोचित गुण है, वह पुरुष पूर्ण है। स्त्रियोचित गुण होना जरूरी है पुरुष में। करुणा, दया, भीरुता और स्त्रियोचित समस्त गुण जो स्त्री को भारी विनाश से बचाते हैं वह पुरुषों में होना जरूरी है। और इससे उसका पुरुषार्थ कम नहीं होगा, बल्कि पुरुषार्थ प्रभावी होगा और वह पुरुष अपने उसी पुरुषार्थ के दम पर महान बन जाएगा। महान जो भी बना है वो स्त्रियोचित गुण के कारण बना है। ऐसा कहा जाता है कि महात्मा गांधी अंत समय में स्त्रियोचित गुण की साधना किए थे और वो भी महान जो है वह बन करके और इस दुनिया को विदा कर करके गए। प्रकृति ने नर नारी को जो है वह बांटा है, समान बनाया है, नहीं बांटा है। केवल कुछ आधारों पर जो है वह पुरुष और नारी को जो है वो क्या किया है, तो पुरुष और नारी को जो है वो थोड़े से कुछ बिंदुओं पर अंतर दे करके बनाया है। बाकी निबंधकार नारीत्व के लिए, बाकी जो निबंधकार हैं दिनकर जी, वो नारीत्व के लिए एक महान पुरुष गांधी जी का भी जो है वो हवाला देते हैं और कहते हैं कि गांधी जी ने अंतिम दिनों में नारीत्व की ही साधना की थी, जिस बिंदु के विषय में मैं अभी चर्चा कर रहा था। तो वही चीज है कि जिस में जो है वो हम देखें कि नारी जो है उसमें दया, माया, सहिष्णुता और भीरुता जैसे स्त्रियोचित गुण होते हैं।
इन गुणों के कारण नारी विनाश से बची रहती है, दया के कारण वह देवी कहलाती है, भीरुता के कारण जो है वह अनावश्यक विनाश से बची रहती है। साथ ही साथ यदि इन गुणों को पुरुष अंगीकार कर ले तो पुरुष के पौरुष में कोई दोष नहीं आता है और पुरुष का जो पुरुषार्थ है वह नारित्व से पूर्ण हो जाता है। इसीलिए निबंधकार अर्धनारीश्वर की कल्पना करते हैं, जिसमें पुरुष और स्त्री के गुण और स्त्री का गुण लेकर के महान बन सके, ऐसी वह बात करते हैं। प्रकृति में नर और नारी को जो है वो समान बनाया गया है, पर कुछ गुणों में उनके अंतर है। अतः निबंधकार नारित्व के लिए एक महान पुरुष महात्मा गांधी का हवाला देते हैं कि गांधी जी ने अंतिम दिनों में नारित्व की ही साधना की थी। अगला देखेंगे, अगला टॉपिक है कि एक नयन जस दर्पण और ते ही निर्मल भाऊ। ये जो है वो पद कहाँ से लिया गया है भाई? तो ये जो पद है वह कड़बक से लिया गया है, है ना। कौन सा है कि एक नयन जस दर्पण और ते ही निर्मल भाऊ। तो जो प्रस्तुत सार गर्भित पंक्तियां हैं वह मलिक मोहम्मद जायसी जी द्वारा रचित कड़बक के प्रथम खंड से ली गई है। जो पहला खंड है कड़बक का, वहां से एक नयन जस दर्पण और ते ही निर्मल भाऊ ये पंक्तियां ली गई है। साथ ही साथ महाकवि जो मलिक मोहम्मद जायसी जी हैं वो अपनी अपंगता को बताते हैं और कहते हैं कि अपनी एक आंख की तुलना मैं दर्पण से करता हूँ, एक आंख की तुलना मैं दर्पण से करता हूँ क्योंकि दूसरी आंख ही नहीं है। तो कहते हैं कि मेरा जो एक नेत्र बचा हुआ है मैं उसकी तुलना दर्पण से करता हूँ। दर्पण जिस प्रकार से स्वच्छ होता है, निर्मल होता है, कि ठीक उसी तरह कवि की आंख भी जो है वो स्वच्छ है और निर्मल है। कौन कहते हैं? मलिक मोहम्मद जायसी जी कहते हैं। वे कहते हैं कि कोई भी व्यक्ति अपनी छवि जिस प्रकार से साफ एवं स्पष्ट रूप से दर्पण में देख सकता है, मैं भी ठीक उसी प्रकार से अपनी आंख की स्वच्छता और पारदर्शिता का प्रतीक हूं। और साथ ही कवि कहते हैं कि मुख का जो स्वरूप होता है, मुख का जो रूप होता है, वह अच्छा होने पर भी उसे बड़े चाव से वह देखते हैं, फिर भी मनुष्य का गुण उसके मुख से अच्छा माना जाता है। अर्थात जो मनुष्य का गुण होता है वो उसके चेहरे से अच्छा माना जाता है, उसके गुणों से अच्छा नहीं माना जाता है। जबकि वास्तविकता ये है कि जो मनुष्य है उस मनुष्य की सुंदरता, उस मनुष्य के पुरुषार्थ की जो व्याख्या है वह उसके गुणों से होनी चाहिए, न कि उसकी सुंदरता से होनी चाहिए। और मलिक मोहम्मद जायसी जी कहते हैं कि मेरी एक आंख भले भी ना हो, लेकिन मैं जब बोलने लगता हूँ, मैं जब ज्ञान की बातें करने लगता हूँ, तो सुंदर से सुंदर व्यक्ति भी मेरी तरफ चेहरे को घुमा करके और एक टक देखता रहता है। अर्थात यह रूप से ज़्यादा गुण का बखान करते हैं। इसीलिए सभी व्यक्तियों में गुण के समावेश का होना जरूरी है, सभी में बेहतरीन गुणों का होना जरूरी है। और गुण क्या हो? गुण हो दया का, गुण हो करुणा का, गुण जो है वो ईमानदारी का हो, गुण जो है वो वफादारी का हो। इतने भी गुण अगर जीवन में हो, आदर्श हो, मूल्य हो, नैतिकता हो, सिद्धांत हो, तो व्यक्तिगत जीवन साथ ही साथ सामाजिक जीवन, आर्थिक जीवन सब परिपूर्ण रूप से बेहतरीन ढंग से बीतेगा और आप एक महान व्यक्तित्व को प्राप्त कर पाइएगा। इसके विषय में कौन कहते हैं? तो इसके विषय में मलिक मोहम्मद जायसी जी कहते हैं कि रूप से ज्यादा गुण की पूजा होनी चाहिए। इसीलिए इन्होंने एक अपने नयन का जो व्याख्या किया है वो दर्पण से किया है। इसके बाद हम अगला प्रश्न देख रहे हैं जो 2012 में ही पूछा गया है और 2012 में पूछा गया ये प्रश्न है कि दुनिया के हिस्सों में चारों ओर जन जन का युद्ध एक, सब रूपवंत गही मुख जो वही कई चाऊ, है ना। ये जो है वो बताया गया है, दो प्रश्नों को एक ही बार जो है वो यहाँ पर दिया गया है। हालांकि ये अथवा में है, है ना, ये यहाँ से अथवा में है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर क्या है कि दुनिया के हिस्सों में चारों ओर जन जन का चेहरा एक, अभी इस पर चर्चा कर रहे थे कि ये जो है वो जन जन का चेहरा एक अध्याय से जो है वह लिया गया है और जन जन का चेहरा एक कविता से यह पंक्ति जो है वह उद्धृत है। जन जन का चेहरा एक अध्याय से यह जो कविता है इसी से ये पंक्ति को लिया गया है और इस काव्यांश के रचयिता जो है वो सुप्रसिद्ध कवि मुक्तिबोध है, मानव मुक्तिबोध जी जो है उन्होंने लिखा है जन जन का चेहरा एक। विद्वान कवि ने इन्हीं पंक्तियों की सहायता से जन जन का चेहरा एक, इन्हीं पंक्तियों की सहायता से संसार की दारुण एवं अराजक स्थिति का चित्रण किया है और इन पंक्तियों में कवि का कथन है कि संपूर्ण विश्व में युद्ध का वातावरण है तथा हर एक व्यक्ति एक प्रकार से युद्ध में ही लिप्त है, किंतु कवि अनुभव करते हैं कि दुरात्मा, पुण्यात्मा, सज्जन एवं दुर्जन सभी की आत्मा जो है वह एक समान है। विश्व में जितने भी लोग हैं, चाहे वह दुरात्मा है, चाहे वह सज्जन आत्मा है, चाहे वह सज्जन पुरुष है, चाहे वह जो है वो दुर्जन है, सभी की आत्मा जो है वह एक एक है, एक समान है, पवित्र है और दोष रहित है। दुनिया के हिस्सों में चारों ओर जन जन का युद्ध एक, इस संपूर्ण पंक्ति का यहाँ पर जो है वो हमने व्याख्या किया है। बाकी इसकी व्याख्या जो है वो हम देखेंगे अगले क्लास में। सब रूपवंत गही मुख जऊ वही कई चाऊ, ठीक है। और आज के इस संपूर्ण वीडियो में लगभग जितने भी प्रश्न थे 2012 में पूछे गए, उन सभी प्रश्नों का संपूर्ण जो है वो संकलन हम लोगों ने देखा। वो लघु उत्तरीय है भी है और दीर्घ उत्तरीय भी है। उम्मीद करते हैं कि व्याख्यात्मक ढंग से जो इन प्रश्नों का जवाब दिया गया वो आपको काफ़ी बेहतरीन ढंग से समझ में आया होगा। अगर कोई भी आपको दिक्कत है तो आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए, ठीक है, ताकि उस कमियों को दूर किया जाएगा और आपको और बेहतरीन ढंग से समझाने की कोशिश की जाएगी। उम्मीद करते हैं कि अभी तक जितना भी टॉपिक बताया गया है वो बेहतरीन ढंग से समझ में आया होगा और आप खूब मन लगा करके पढ़िएगा इन टॉपिक्स को। इसका जो नोट्स है वो Telegram group में सेंड कर दिया जाएगा। आप इस वीडियो के लिंक के साथ इसके नोट्स को भी प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए Telegram group के लिंक से जुड़ना होगा। आप टेलीग्राम में जैसे ही ज्वाइन कीजिएगा तो आपको वहाँ पर इसका नोट्स भी मिल जाएगा। मिलते हैं इसी तरह के कंटेंट को ला करके अगले वीडियो में, इसी तरह से बेहतरीन कंटेंट को लाएंगे जो आपके एग्जामिनेशन में जो है वो लाभदायक होगा और आप बेहतरीन ढंग से स्कोर कर पाएंगे 2024 के बिहार बोर्ड के एग्जामिनेशन में। ज़्यादा कुछ ना बोलते हुए बस यही कहेंगे कि आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मन लगा करके पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।